अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लेके आई हूँ aloo pakode ki recipe. बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त बनकर तैयार होता है और इसे बनाना बहुत आसान है, झटपट बनकर तैयार हो जाता है। किस तरीके से बनाते हैं वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। परफेक्ट aloo pakode ki recipe स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन आलू को इस तरीके से छील ली हूँ और इसको इस तरीके से कट करेंगे ऊपर की तरफ। ये छोटे-छोटे आलू है तो इस तरीके से कट करेंगे तो बहुत छोटा पीस निकलेगा। और तो क्या करें, इस तरीके से कट करें। जब छोटे आलू रहे तो इस तरीके से कट करेंगे तो बड़े-बड़े पीस निकलेंगे। तो बिल्कुल पतला कट करना है, मोटा नहीं कट करना ज़्यादा, नहीं तो जल्दी गलेगा नहीं। और इसी तरीके से बाकी सब भी कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना पतला कट किए हैं और इस तरीके से कितना चौड़ा निकला है छोटे से ही आलू में। और यहाँ पे सभी को कट कर लिए है। तो अब यहाँ पे एक प्याले में पानी लिए है और इसके अंदर डिप करके रखेंगे ताकि ये काले ना पड़े। आलू को कोटिंग करने के लिए मैं यहाँ पे एक कप बेसन ली हूँ। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को क्रश करके डाले हाथों से। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और यहाँ पे थोड़ा सा धनिया की पत्ती कट की हूँ उसको डाल देंगे, इससे और खुशबू और टेस्ट बढ़ जाएगा। और यहाँ पे आधा चम्मच डाल दी है नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। छोटा चम्मच नमक डाले हैं। और यहाँ पे अब पानी डालकर इसका गाढ़ा सा पेस्ट बना लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, थोड़ा गाढ़ा बनाएंगे तो अच्छे से चिपकेगा आलू के अंदर। और यहाँ पे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। पहले थोड़ा पानी डालकर मिक्स करें तो इसमें लम्स नहीं रहेगा और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इस तरीके से मिक्स करेंगे तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा था। पानी डालकर अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। आप देख सकते हैं किस तरीके का हमें बैटर चाहिए। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, इस तरीके का बैटर चाहिए। और अब यहाँ पे आलू के पीसेस लिए हैं और इसको अच्छे से कोट कर लेंगे बेसन से और इसे अब फ्राई करने के लिए लेके चलते हैं। यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो गया है और इसके अंदर डालते जाएंगे एक एक पीस को लपेटते हुए बेसन में। और इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से कच्चा ना रहे। आलू कच्चा था तो इसको फ्राई करना ज़रूरी है मीडियम फ्लेम पे ताकि अंदर से गल जाए। और इसे फ्राई करना है स्लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है तो ये अच्छे से फ्राई हो जाता है बहुत जल्दी। और यहाँ पे अलट पलट करके अब गोल्डन फ्राई कर लेना है। और यहाँ पे अच्छे से गोल्डन फ्राई हो गया है तो अब इसे बाहर निकाल लेंगे।
बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त हमारा आलू पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है। अब इसे सर्व करेंगे हरी चटनी के साथ। आप चाहे इसे सर्व करें टोमेटो केचप के साथ, हर किसी के साथ बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट कोटिंग हुई है आलू पे। अगर आपने cook with heena's को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के रेसिपी के साथ।